Good morning to all of you. मैं अंकिता ढाका हिस्ट्री क्लासेस में आप सभी का स्वागत करती हूँ। मध्यकालीन इतिहास की घटनाओं को हम डिस्कस कर रहे थे और अभी तक हमने कुतुबुद्दीन ऐबक और Iltutmish को डिटेल में डिस्कस कर लिया था। और पिछली क्लास में हमने देखा था कि Iltutmish अपने उत्तराधिकारी के रूप में रजिया को नियुक्त करके जाते हैं। देखिए, Iltutmish ने अपना मकबरा, स्वयं का मकबरा बनवाया था दिल्ली के मेहरौली क्षेत्र में, जहां पे कुतुब मीनार है, वहीं पे Iltutmish ने स्वयं का मकबरा बनवाया था। और देखिए, 1236 ईस्वी में Iltutmish की मृत्यु हो जाती है। Iltutmish की मृत्यु के बाद, जैसा कि वो पहले ही नियुक्त करके गए थे उत्तराधिकारी रजिया को, तो अब 1236 ईस्वी में दिल्ली सल्तनत का कार्यभार रजिया संभालती है। अब देखते हैं कि रजिया के शासनकाल में कौन से पद पे किस व्यक्ति को नियुक्त किया गया था। तो देखिए, भटिंडा का गवर्नर बना करके अल्तुनिया को भेजा गया था razia sultan के द्वारा। अमीर ए आखुर के पद पे याकूत था। अमीर ए आखुर अर्थात अस्तबल का प्रधान, तो अस्तबल का प्रधान है याकूत। अमीर ए हाजिब, शासक से कौन मिलता है, कब मिलता है, किसे मिलना है, किसे नहीं मिलना, ये सारा ब्यौरा रहता है अमीर ए हाजिब के पास। अमीर ए हाजिब है एतगीन। और देखिए, अमीर ए शिकार, इस पद पे रजिया ने बैठाया था balban को। देखिए, balban को यहां पे अमीर ए शिकार का पद मिला है। इससे पहले Iltutmish के शासनकाल में balban दल चालीसा का सदस्य था। और देखिए, balban धीरे धीरे अपनी स्थिति को सुदृढ़ करता हुआ आपको दिखाई देगा। कैसे कि Iltutmish ने खरीदा था balban को और दल चालीसा के सदस्य के रूप में नियुक्त किया था। और रजिया का शासन आते आते balban अमीर ए शिकार बन चुका है। अब देखते हैं कि रजिया ने अपना शासन किस तरह से संभाला। तो इसमें अमीर जिनसे सलाह मशवरा करके Iltutmish ने रजिया को उत्तराधिकारी के रूप में नियुक्त किया था, तो इन अमीर उलेमाओं के द्वारा और दल चालीसा के द्वारा Iltutmish को ये विश्वास दिलाया गया था कि आपने जिसे उत्तराधिकारी के रूप में नियुक्त किया है वो हमें स्वीकार है, अर्थात इन्होंने रजिया को स्वीकार किया था शासक के रूप में। लेकिन जैसे ही razia sultan शासक की भूमिका में आती हैं, वैसे ही ये लोग विरोधी बन जाते हैं रजिया के। तो ऐसा क्या कारण रहा होगा कि ये विरोधी बन गए हैं रजिया के? तो देखिए, इनका जो स्वार्थ था रजिया को शासक बनाने के पीछे, वो ये कि रजिया रहेगी नाममात्र की शासक और वास्तविक शासक रहेंगे हम। अर्थात ये अपने स्वार्थों की सिद्धि के लिए रजिया को शासक की भूमिका में देखना चाह रहे थे। और रजिया ने अपने दरबार में कूबा और कुले अर्थात कोट और टोपी पहनकर एक पुरुष शासक की भांति दरबार में जाना शुरू कर दिया और एक पुरुष शासक की तरह ही व्यवहार करती थी रजिया। दरबार में जाती थी, अभियानों का नेतृत्व करती थी। अर्थात जो ये लोग सोच रहे थे रजिया को नाममात्र की शासिका के रूप में, तो इनके मंसूबों पे पानी फिर गया है। तो अब ये आ गए हैं रजिया के विरोध में। देखिए, इन्हीं अमीरों ने लाहौर में धीरे धीरे सेना बनाना शुरू कर दिया अपनी, रजिया के विरोधी सेना। और देखिए, इन्हीं लोगों के द्वारा रजिया पे नारी मर्यादा का उल्लंघन करने का आरोप लगाया जाता है और इनका कहना है कि रजिया और याकूत के प्रेम संबंध हैं, रजिया और याकूत के प्रेम संबंध हैं जिनसे इन्हें आपत्ति है और रजिया ने नारी मर्यादा का उल्लंघन किया है। और लाहौर में हो जाता है विद्रोह। लाहौर में विद्रोह को दबाने के लिए रजिया स्वयं के नेतृत्व में सेना लेकर जाती है। अब देखिए, कुछ इतिहासकार कहते हैं कि यही रजिया की सबसे बड़ी गलती थी कि वो स्वयं लाहौर में उस विद्रोह को दबाने गई, क्योंकि जैसे ही रजिया लाहौर के लिए निकलती है तो रजिया का भाई बहराम शाह स्वयं को शासक बना लेता है दिल्ली सल्तनत का, अर्थात दिल्ली पे आधिपत्य कब्जा जमा लिया है बहराम शाह ने, जैसे ही रजिया लाहौर वाले विद्रोह को दबाने के लिए गई थी। और देखिए, लाहौर वाले विद्रोह में रजिया के साथ क्या हुआ कि रजिया और याकूत ये दोनों ही उस विरोध को संभालने या उस विद्रोह को दबाने के लिए निकलते हैं, तो याकूत की कर दी जाती है हत्या और रजिया को लाहौर पहुंचने से पहले ही बंदी बना लिया जाता है।
अब रजिया बंदी बनी हुई है और इधर ये भटिंडा का जो गवर्नर है अल्तुनिया, जिसे रजिया ने ही नियुक्त किया है, ये स्वयं को एक स्वतंत्र शासक बताना शुरू कर देता है। यानी विरोध भटिंडा में भी शुरू हो गया है रजिया का। रजिया को जब बंदी बना लिया जाता है तो कुछ इतिहासकार लिखते हैं कि अल्तुनिया ने विवाह का प्रपोजल दिया था रजिया को, और रजिया ने उस समय में, उस परिस्थिति में अल्तुनिया से विवाह करना इसलिए उचित समझा ताकि वो दिल्ली सल्तनत को पुनः प्राप्त कर सके। कुल मिलाकर के याकूत की हत्या के बाद अल्तुनिया से विवाह कर लिया है रजिया ने, और अब ये दोनों अल्तुनिया और रजिया दोनों निकलते हैं दिल्ली पे पुनः अपना शासन स्थापित करने के लिए। कहते हैं रजिया ने बहुत जोर शोर, बहुत दम खम के साथ रजिया लड़ी थी, किंतु रजिया को इसमें पराजय ही मिलती है। और पराजय होने के बाद जब रजिया पुनः भटिंडा की तरफ जा रही थी तो बीच में ही कैथल में जंगलों के अंदर डाकुओं के द्वारा रजिया और अल्तुनिया दोनों की हत्या कर दी जाती है। तो देखिए 1236 में शासक बनी है रजिया और 1239 में उनकी हत्या हो गई है। मात्र 3 साल इन्होंने शासन किया और इन 3 सालों में भी खूब आंतरिक विरोधों का सामना रजिया ने किया था। अब जब हम रजिया की असफलता के कारण पढ़ते हैं कि क्यों एक शासक की भूमिका में रजिया सफल नहीं हो पाई, क्यों अपने आंतरिक विरोधों को दबा नहीं पाई, तो देखिए मिनहाज उस सिराज, ये किसी पद का नाम नहीं है, ये व्यक्ति का नाम है। मिनहाज उस सिराज, इनकी एक किताब है तबाकते नासरी। तो इसमें ये लिखते हैं कि रजिया का स्त्री होना ही, रजिया का मात्र स्त्री होना ही काफी था असफल होने के लिए। तो देखिए किस तरीके से स्त्रियों को उस समय शासक के रूप में नहीं देखा जाता था। हालांकि Iltutmish ने उत्तरदायित्व सौंपा था, लेकिन रजिया कुल मिलाकर असफल रही अपने शासन को संभालने में। और मैं बार बार कहती हूं कि इतिहास स्वयं को दोहराता है और एक समझदार व्यक्ति उसी को समझा जाता है जो कि इतिहास से कुछ सीख लेता है। इतिहास कैसे दोहराता है? हम बात कर रहे हैं रजिया की और 1236 ईस्वी की। ऐसी ही एक घटना हमारे लिए है 1966 में।
1966 में ताशकंद समझौते के बाद लाल बहादुर शास्त्री की मृत्यु हो जाती है और लाल बहादुर शास्त्री की मृत्यु के बाद प्रधानमंत्री बनाया जाता है इंदिरा गांधी को। 1966 की ये घटना चल रही है। इंदिरा गांधी को उस समय प्रधानमंत्री इसलिए नियुक्त किया गया था ताकि वो नाम मात्र की प्रधानमंत्री रहे, क्योंकि उस समय के कांग्रेस के दिग्गज नेता और कांग्रेस के अध्यक्ष के कामराज वो वास्तविक प्रधानमंत्री की भूमिका में स्वयं को देखते हैं। वो चाहते हैं कि रबड़ की मोहर का काम करे प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी और वास्तविक कार्यभार हम संभालें। लेकिन इंदिरा गांधी इस बात का मुंह तोड़ जवाब देती हैं। लेकिन हाँ, कहीं ना कहीं रजिया उस मुंह तोड़ जवाब में सफल नहीं हो पाई उतनी और 1239 में इनकी हत्या हो जाती है। देखिए, 1239 ईस्वी में दिल्ली सल्तनत का शासक बनता है बहराम शाह, जिसने कि रजिया की मृत्यु से पहले ही दिल्ली को हथिया लिया था। दिल्ली का शासन इसके कब्जे में आ चुका था और 1239 में ये ऑफिशियल तौर पे हम कह सकते हैं कि 1239 में बहराम शाह शासक बनता है दिल्ली सल्तनत का। और देखिए, ये कोई सशक्त शासक की भूमिका अदा नहीं कर पाता है और मात्र 3 साल का शासनकाल रहता है 1239 से 1242 बहराम शाह का। और इसके बाद शासक बनता है अलाउद्दीन मसूद शाह। ये भी 4 वर्षों के लिए शासक बनता है, मात्र 4 साल का इनका शासनकाल है। देखिए, ये वो दौर चल रहा है जब दिल्ली सल्तनत में कोई भी शासक सशक्त भूमिका में नहीं है। इस समय खूब आंतरिक विरोध चल रहे हैं, अमीर अपनी स्वार्थों की सिद्धि में लगे हुए हैं, जो तुर्की सरदार हैं, जो दल चालीसा है, वो अपने ही स्वार्थों में लगा हुआ है। कुल मिलाकर के Iltutmish, जिसे हमने दिल्ली का वास्तविक संस्थापक या वास्तविक संगठनकर्ता कहा था, Iltutmish की मृत्यु के बाद से और balban के आने तक दिल्ली सल्तनत का कोई भी शासक सशक्त नहीं रहा। और देखिए, balban आएगा 1265 ईस्वी में, तब तक दिल्ली की राजनीतिक व्यवस्था जो है वो डगमगाती हुई चलती रहती है। अब देखते हैं कि balban की भूमिका किस तरह से सुदृढ़ होती है इन अयोग्य शासकों के शासनकाल में भी। तो देखिए, हमने देखा था कि Iltutmish के समय में दल चालीसा का सदस्य था balban. इसके बाद रजिया के शासनकाल में अमीर ए शिकार के पद पे नियुक्त हुआ था balban.
फिर देखिए बहराम शाह, ये जो 1239 में शासक बना था, इसके समय में अमीर ए आखुर अस्तबल का प्रधान नियुक्त होता है balban. इसके बाद जब 1242 ईस्वी में अलाउद्दीन मसूद शाह शासक होता है, उस समय में balban को मिलता है अमीर ए हाजिब का पद। अमीर ए हाजिब, जिसके पास ब्यौरा रहता है कि शासक से कौन मिल रहा है और किसे मिलाना है, किसे शासक से नहीं मिलाना। और देखिए नसीरुद्दीन के समय में नायब ए मुमलिकात बहुत ही प्रमुख पद हुआ करता था। ये नायब ए मुमलिकात के पद पे बैठा है balban. और देखिए balban का दामाद था नसीरुद्दीन। नसीरुद्दीन को 1246 ईस्वी में दिल्ली सल्तनत का शासक बनाने के पीछे हाथ रहा था balban का, अर्थात इनडायरेक्ट रूप से balban के द्वारा ही नसीरुद्दीन को दिल्ली का शासक बनाया जाता है। कौन से सन में? 1246 ईस्वी के अंदर। और देखिए क्योंकि balban ने अपनी पुत्री का विवाह भी नसीरुद्दीन के साथ कर दिया, तो यहां से हमें balban की शासक बनने की तरफ जो ये बढ़ता जा रहा है उसका पता चलता है। तो देखिए 1246 में जब नसीरुद्दीन शासक है दिल्ली सल्तनत का, तो balban नायब ए मुमलिकात के पद पे बैठा हुआ है। और कहते हैं इतिहासकार ये बताते हैं कि इस समय में वास्तविक शासक की भूमिका balban ही निभा रहा था और नसीरुद्दीन नाम मात्र का शासक होता है। देखिए मैंने बताया ना कि Iltutmish से लेके balban तक के इस बीच के समय में जितने भी शासक रहे दिल्ली सल्तनत के, वो कोई सशक्त शासक की भूमिका में नहीं थे। उनके द्वारा उस योग्यतापूर्ण तरीके से शासन का कार्यभार नहीं संभाला गया था। अब देखिए नसीरुद्दीन के समय में क्योंकि पूरी तरीके से जो दिल्ली सल्तनत है वो अधीन चल रही है balban के, पूरी तरीके से नियंत्रण है balban का, तो इस बात से अमीर वर्ग और ये दल चालीसा के लोग ये भड़काते हैं नसीरुद्दीन को और उसके खिलाफ विरोध जताते हुए नसीरुद्दीन से कहते हैं कि नायब ए मुमलिकात के पद से हटा दीजिए आप balban को। और देखिए balban इन विरोधों का सीधे सामना नहीं करता, क्योंकि उसे पता है कि यदि उसने अमीर वर्ग को नाराज कर दिया, यदि उसने दल चालीसा को नाराज कर दिया, तो वो कभी शासक नहीं बन सकता। तो देखिए वो जैसे ही नसीरुद्दीन उसे कहते हैं balban को कि तुम नायब मुमलिकात का पद त्याग दो, तो तुरंत वो पद त्याग देता है balban. और देखिए उस समय हांसी का इक्तेदार बना करके भेज दिया जाता है balban को।
और balban यहाँ पे इक्तेदार की भूमिका अदा करते हुए मंगोलों से अपने संबंध स्थापित कर लेता है और बहुत ही दोस्ती भरे संबंध। और जितने भी अपने विरोधी लोग थे, जो भी अमीर, जो भी दल चालीसा के लोग उसका विरोध कर रहे थे जब वो नायब ए मुमलिकात के पद पे था, उन लोगों को भी वो अपने पक्ष में ले आता है। अर्थात धीरे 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 वो शासक बनने की तरफ बढ़ता रहा। अब देखिए 1265 ईस्वी में नसीरुद्दीन के बाद में उलूम खां, जिसे हम balban के नाम से जानते हैं, वो दिल्ली सल्तनत का शासक बनता है। 1265 में balban शासक बनता है दिल्ली सल्तनत का। और देखिए balban जो है वो ना तो कुलीन वर्ग से है और ना ही राजवंश से इसका कोई संबंध है, क्योंकि हमने देखा कि balban को तो Iltutmish खरीद के लाता है और फिर ये अलग अलग पद पे अपनी भूमिका निभाता है, लेकिन ये किसी भी कुलीन वर्ग या राजवंश से नहीं है। अब balban को हमेशा ये संदेह रहता है या उसके मन में इस बात की भय चलता रहता है कि मैं ना तो कुलीन वर्ग से हूं ना राजवंश से मेरा संबंध है, तो प्रजा और दरबार के लोग मुझे वो महत्व नहीं देंगे, मुझे वो मान सम्मान नहीं मिल पाएगा जो कि एक शासक को मिलना चाहिए। तो देखिए कुलीन वर्ग के होने का दावा करते हुए ये तुर्की योद्धा अफरासियाब का वंशज स्वयं को बताना शुरू कर देता है। अर्थात balban ये कहता है कि मैं अफरासियाब वंश से हूं, और इस तरह से वो अपने कुलीन होने का भी दावा मजबूत करता है और साथ ही अमीर तुर्कों के बीच में अपने महत्व को भी बढ़ा देता है और उनके नेता के रूप में खुद को मान सम्मान दिलवाना शुरू कर लेता है। तो देखिए इसी प्रक्रिया में अब balban ने जिल्ले लाही और नियाबत ए खुदाई दो उपाधियां धारण की। और देखिए दल चालीसा इसको खत्म कर दिया है balban ने। दल चालीसा को खत्म करने के पीछे balban का क्या कारण रहा होगा, क्योंकि हमने देखा था Iltutmish ने दल चालीसा की शुरुआत की थी, रजिया के समय भी दल चालीसा था, हालांकि इसी दल चालीसा ने रजिया का विरोध किया था, क्योंकि balban इसका सदस्य भी रहा था दल चालीसा का, किंतु खत्म करने के पीछे कारण ये था कि ये दल चालीसा के लोग विश्वसनीय नहीं थे balban के, और इनके द्वारा किए गए विरोध के कारण दिल्ली सल्तनत तक छोड़नी पड़ सकती थी balban को, क्योंकि यदि अमीर और ये दल चालीसा के लोग यही विद्रोह कर देते तो शासन चलाना बहुत ही मुश्किल हो जाता balban के लिए। तो balban ने इसे खत्म ही कर दिया।
देखिए, balban की रक्त और लौह की नीति को हम बहुत तरीके से, बहुत बेहतर तरीके से पढ़ेंगे, क्योंकि उसी के कारण balban एक सशक्त शासक बन सका था। उसने वो साम्राज्य पुनः फिर से हासिल कर लिए थे जो कि इस बीच के ड्यूरेशन में, ये जो 1236 ईस्वी से लेके 1265 ईस्वी का जो समय है, देखिए 1236 में Iltutmish की मृत्यु हुई थी और 1265 में वास्तविक शासक बना है balban. इससे पहले गौण की भूमिका निभाई इसने 1246 से लेकर के 1265 तक। प्रशासन balban के ही नियंत्रण में था, किंतु 1265 में वास्तविक शासक बनने के बाद ये दिल्ली सल्तनत के वो क्षेत्र वापस अपने अधीन करता है, तो वो हम देखेंगे अभी। ये जो टाइम पीरियड था 1236 से 1265 ईस्वी का, इसमें राजनीतिक व्यवस्था हमने देखी कि सुदृढ़ नहीं थी, जिसके कारण साम्राज्य धीरे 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 छूटते जा रहे थे दिल्ली सल्तनत से। अब देखिए ईरानी परंपरा, क्योंकि मैंने बताया balban अपने भय को दूर करना चाह रहा है कि कहीं ऐसा ना हो कि वो कुलीन वर्ग से नहीं है, एक राजवंश से नहीं है, तो लोग उसे महत्व ना दें। तो इसलिए एक तो देखिए अफरासियाब के वंशज के रूप में खुद को बतला दिया है। दूसरा, ईरानी परंपरा यहाँ पे शुरू करेगा balban. ईरानी परंपरा देखिए उस समय एक बहुत जानी मानी, क्योंकि ईरानी परंपरा से जो शहर बसे थे वो बहुत ही खूबसूरत हुआ करते थे। तो देखिए ईरानी परंपरा यहाँ पे शुरू क्या की balban ने, सिजदा और पेबोस, ये दो प्रथाएं यहाँ पे शुरू की। सिजदा कि शासक के सामने झुककर प्रणाम करना, शासक के सामने झुकना, और दूसरा शासक के पैरों को चूमना, पेबोस, शासक के पैरों को चूमना। इससे balban को लगता था कि यदि प्रजा और दरबार के लोग ये काम करते हैं अर्थात वो मेरा सम्मान करते हैं। तो देखिए किस तरह से सिजदा और पेबोस दो नई प्रथाओं की शुरुआत हुई है दिल्ली सल्तनत में। और देखिए ईरानी त्योहार है ये नौरोज, फारसी त्योहार है स्पेशली, तो इसे भी मनाना प्रारंभ कर दिया गया है balban के द्वारा। देखिए balban धीरे धीरे खुद को एक तो कुलीन बताना शुरू करता है और फिर उस दावे को मजबूत करना शुरू करता है। और इसके अलावा वो अपने दरबार में हंसी मजाक सब बंद करवा देता है, यहां तक कि शराब पीना भी छोड़ देता है balban, सिर्फ इस बात के लिए कि कोई उसे विचलित अवस्था में ना देख ले। अर्थात balban स्वयं को सभी दरबार के पद पे जितने भी लोग बैठे हुए हैं उनके सामने भी और प्रजा के सामने भी बहुत ही सशक्त शासक की भूमिका में देखना चाहता था।
और बहुत ही महत्वाकांक्षी शासक था balban. और हमने देखा कि किस तरह से नौरोज त्योहार शुरू करवाया, सिजदा पेबोस प्रथाएं शुरू की हैं। तो देखिए balban के बारे में, अब उसके अभियानों के बारे में कि किस तरह से उसने अपने साम्राज्य का पुनः विस्तार किया, जो दिल्ली सल्तनत से छूटे गए क्षेत्र थे उनको पुनः अपने अधीन लिया। तो ये सारी बातें अपन डिस्कस करेंगे अगली क्लास में, क्योंकि balban को अभी तो बस ये शुरुआत है balban की। balban को पढ़ाना एक क्लास में पॉसिबल नहीं है, तो आज की क्लास यहीं तक रखते हैं, नौरोज के त्योहार मनाने की प्रथा तक ही। तो मिलते हैं जल्दी अगली क्लास में नेक्स्ट वीडियो के साथ balban को डिस्कस करने के लिए। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए। जय भारत, जय हिंद।